ओम शांति। 4 अगस्त 2023 की साकार मुरली है। मीठे मीठे बाबा हम बच्चों से कहते हैं, मीठे लाडले बच्चे, बाप आए हैं तुम्हारे लिए स्वर्ग की नई दुनिया स्थापन करने, इसलिए इस नरक से दिल न लगाओ, इनको भूलते जाओ। प्रश्न, रहम दिल बाप तुम बच्चों पर किस रूप से कौन सा रहम करते हैं? बाबा उत्तर देते, बाबा कहते हैं, मैं बाप रूप से मीठी सैकरीन बन तुम बच्चों को इतना प्यार देता हूँ जो दुनिया में दूसरा कोई भी दे ना सके। मैं तुम्हें पवित्र प्यार की दुनिया का मालिक बना देता हूँ। टीचर बन तुम्हें ऐसी पढ़ाई पढ़ाता हूँ जो तुम बहिश्त की बीबी बन जाते हो। ये पढ़ाई है मनुष्य से देवता बनने की। ये ज्ञान रत्न तुम्हें विश्व का मालिक बना देते हैं। गीत है, कौन है माता कौन है पिता। ओम शांति। बच्चों को ओम शांति का अर्थ समझाया जाता है। ओम का अर्थ है I am आत्मा, मैं आत्मा निराकार परमात्मा की संतान हूँ। शरीर का फादर वह है जिसने जन्म दिया है, उनको कहा जाता है शरीर को जन्म देने वाला फादर। और शिव बाबा है आत्माओं का बाप, वह तो है ही, हम्म, आत्माओं का तो बाप वो एक शिव बाबा ही है। ढेर के ढेर करोड़ों आत्माएं अपनी निराकारी दुनिया में रहती है। हम भी वहां से ही आए ना, कहें हाँ जी बाबा, वहां सदैव निर्विकारी ही है। विकारी तो परमधाम में रह न सके। पहले तो ये बात पक्की करनी पड़ेगी, मैं आत्मा, मेरा बाप परमात्मा। आत्मा के संबंधी सब भाई भाई है। इस शरीर के बाप को कहा जाता है लौकिक बाप, आत्मा के बाप को कहा जाता है पारलौकिक बाप, जो सभी एक ही, जो सभी का एक ही है। पुकारते भी है ना, ओ गॉड फादर, ओ पतित पावन, रहम दिल। ये आत्मा ने पुकारा बाप को। आत्मा इस शरीर के साथ दुखी है। फिर सतयुग में आत्मा को शरीर के साथ सुख है, इसलिए उसका नाम ही है सुखधाम, स्वर्ग। ये है नर्क। गाया भी जाता है ना, दुख में सुमिरन सब करे, सुख में करे न कोई। हाँ, जब दुखी होते तब बाबा को याद करते हैं, याद करते हैं हे पतित पावन को। हाँ, याद करते ही है किसको, तो शिव बाबा अर्थात पतित पावन को।
समझते हैं पतित पावन बाप ऊपर परमधाम में रहता है। गंगा को पतित पावनी नहीं कहेंगे, गंगा को इन आंखों से देखा जाता है। निराकार बाप को अथवा आत्मा को नहीं देखा जा सकता। परमपिता परमात्मा प्राणदाता जो दिव्य चक्षु विधाता है, उनको कहा जाता है ओ गॉड फादर क्रिएटर। अच्छा, फिर मदर कहाँ से आई? मदर बिगर बाप सृष्टि की रचना कैसे रचे? मदर तो जरूर चाहिए ना। गॉड फादर मनुष्य सृष्टि का रचयिता, वह है सबका बाप। फादर है तो मदर भी जरूर होगी। बाप आकर समझाते हैं, मैं हूं ही निराकार, मैं जब आऊं शादी करूं तब बच्चे होंगे, परंतु शादी तो करनी नहीं है, बच्चे पैदा करने हैं शादी बिगर। बच्चों को मैं अडॉप्ट करता हूँ। हम्म, शिव बाबा तो आत्मा है ना, परमात्मा है, तो परमात्मा है, जन-, जन्म मरण तो लेते नहीं, न शरीर खुद का है तो शादी कैसे करे, खुद का नहीं है, तो बच्चों को अडॉप्ट करते हैं। समझो कोई को स्त्री नहीं है, चाहते हैं कि अपनी मिल्कियत किसको देकर जाऊं, फिर धर्म के बच्चे बनाते हैं, अडॉप्ट करते हैं, तो माँ बाप दोनों ठहरे ना। तो बेहद का बाप कहते हैं कि मैं भी फादर हूं, मैं कैसे रचूं? समझ की बात है ना। बाप खुद आकर समझाते हैं, मुझे शरीर तो चाहिए ना, तो इनका आधार लेता हूं। तुम कहते हो हम ईश्वर की संतान हैं, ईश्वर की संतान तो सब है, परंतु इस समय बाप सम्मुख आया हुआ है। तुम बच्चों को गोद में लेते हैं, तुम समझते हो हम बाबा के बच्चे बने हैं। बाप है स्वर्ग का रचयिता, स्वर्ग का मालिक बनाने के लिए राजयोग सिखलाते हैं। खुद बैठ बतलाते हैं, मैं निराकार गॉड फादर हूँ। निराकार को मनुष्य सृष्टि का रचयिता कैसे कह सकते? तो बच्चों को एडॉप्ट कर उन्हों को ही बैठ समझाते हैं कि मैं शिव निराकार हूँ, तुम भी निराकार आत्माएं हो। तुम गर्भ जेल में आते हो, मैं गर्भ जेल में नहीं आता हूँ। तुम्हारे लिए है आधा कल्प गर्भ महल, आधा कल्प है गर्भ जेल, क्योंकि आधा कल्प माया रावण पाप कराती है। सतयुग में माया होती नहीं जो पतित दुखी बनाए। मैं 21 जन्मों के लिए तुमको स्वर्ग का वर्षा देता हूँ। नई दुनिया स्वर्ग को कहा जाता है। मकान भी पुराना होता है तो पुराने को छोड़ नए में जाते हैं। ये भी पुरानी दुनिया है ना, वह है नई दुनिया, गोल्डन एज, पावन दुनिया।
तो बाप कहते हैं, लाडले बच्चे, मैं तुम्हारे लिए स्वर्ग स्थापन कर रहा हूँ। तुम फिर नर्क से दिल क्यों लगाते हो? अब नर्क को भूल जाओ, मुझ बाप और स्वर्ग को याद करो, पुरानी दुनिया को भूलते जाओ। ये है बेहद का संन्यास। पुरानी देह सहित जो कुछ भी देखते हो उनका भी ममत्व छोड़ो। समझो, हम सब कुछ ईश्वर को देते हैं। ये शरीर, धन, दौलत, बच्चे आदि सब खत्म हो जाने वाले हैं। ये वही महाभारी महाभारत लड़ाई है जिसके द्वारा मुक्ति, जीवन मुक्ति के गेट्स खुलने हैं। हरि का द्वार कहते हैं ना, हरि कहा जाता है श्री कृष्ण को। उनका द्वार है वैकुंठ। वैकुंठ के गेट बाप आकर खोलते हैं। सभी रेडी है ना स्वर्ग में चलने के लिए? कहें हाँ जी बाबा। वहां कोई पतित तो जा नहीं सकता, इसलिए पतित से पावन बनाते हैं, दुख से लिबरेट करते हैं और कोई लिबरेट कर ना सके, इसके लिए बाबा को लिबरेटर कहते हैं। दुखहर्ता सुखकर्ता बाप ही है। बाप कहते हैं, मैं तुमको राजयोग सिखाता हूँ, सदा के लिए सुख देने आया हूँ। मैं तुम्हारे लिए वैकुंठ हथेली पर लाया हूँ। तुम राजयोग सीखकर मनुष्य से देवता बनते हो। बुद्धि भी कहती है कि बरोबर समझ की बातें हैं। समझो ये पुरानी दुनिया है, फिर ये नहीं बनेगी। सर्वशक्तिमान एक ही बाप है जो अपनी शक्ति से स्वर्ग का मालिक बनाते हैं। चाहते भी है कि एक राज्य हो, ऑलमाइटी अथॉरिटी राज्य हो। सो तो सतयुग त्रेता में अटल अखंड सुख शांतिमय देवी देवताओं की राजधानी थी, कोई विघ्न नहीं था। उनको अद्वैत राज्य कहा जाता है। दूसरा धर्म ही नहीं था जो दुखी बने। अभी देखो, भल क्रिश्चियन एक ही धर्म के हैं तो भी उन्हों की आपस में बहुत लड़ाई होती है, क्योंकि माया का राज्य है ना। सतयुग में तो माया होती नहीं। अभी कहते हैं ओ गॉड फादर रहम करो। बाप कहते हैं रहम तो सब पर करूंगा, सब बच्चों को पापों से मुक्त करता हूँ, अर्थात पतित दुनिया से लिबरेट करता हूँ। तुम सब आत्माओं को ले जाता हूँ निराकारी दुनिया में, बाकी शरीर तो भस्म हो जाएंगे। नेचुरल कैलेमिटीज गाई हुई है ना, आसार भी सब देख रहे हो। फेमाइन पड़ता जरूर है, हम्म? कहाँ तो देखो बहुत बारिश है और कहाँ तो सूखा है। अब बाप कहते हैं इस छीछी दुनिया से ममत्व तोड़ो, हम्म, क्यों इससे दिल लगानी है। बेहद का बाप है सैकरीन। हम्म, बाबा से दिल लग चुकी है ना सबकी। कहे हाँ जी बाबा। बाबा कहते हैं मैं जो तुमको प्यार करता हूँ सो कोई कर न सके। अभी तुमको पवित्र दुनिया का मालिक बनाता हूँ।
राजाई के लिए तुम पढ़ रहे हो। एम ऑब्जेक्ट बुद्धि में है। नया तो कोई समझ न सके, जब तक भी कोई बैठ उनको समझावे। एक हफ्ता बैठ समझे कि मनुष्य से देवता बनना है, इसलिए बाप को जादूगर कहा जाता है। ज्ञान रत्नों से मनुष्य को देवता बनाता हूँ। उनको रत्नागर, सौदागर, मुसाफिर भी कहते हैं। तुमको आकर स्वर्ग की महारानी महाराजा बनाते हैं। मुसाफिर कितना हसीन है। तुम जो कोई काम के नहीं थे, अब तुमको पढ़ाकर बहिश्त की बीबी बनाता हूँ। तुम जानते हो हम सूर्यवंशी चंद्रवंशी बनने के लिए पढ़ रहे हैं, परमात्मा पढ़ाते हैं। तुम यहाँ क्या पढ़ते हो? तुम कहेंगे मनुष्य से देवता बनने के लिए पढ़ रहे हैं, क्योंकि ये आसुरी गुणों वाली मनुष्य सृष्टि विनाश होने वाली है। कहते भी है मुझ निर्गुण हारे में कोई गुण नहीं, तो वही रहमदिल बाप बैठकर तुमको पढ़ाते हैं। सभी धर्मों वाले एक निराकार बाप को ही परमात्मा मानेंगे। मनुष्य भल गॉडफादर कहते हैं, परंतु जानते नहीं कि वह कौन है, कहाँ आते हैं। अभी तुम जानते हो वह पुरानी पतित दुनिया में आते हैं, क्योंकि पावन दुनिया स्थापन करते हैं। पुरानी दुनिया को नई दुनिया बनाते हैं। नई दुनिया में तो सुख ही सुख है। बाबा कहते हैं नई दुनिया स्थापन करने कल्प कल्प मुझे आना ही है। ये तो बुद्धि समझती है कि रात के बाद है दिन, फिर चक्र में कलयुग आता है। कलयुग है बेहद की रात, और ये समाप्त होगा तो दिन सतयुग आना है। कलयुग के बाद फिर सतयुग जरूर होगा ना, निश्चय है ना सभी को? कहे हाँ जी बाबा। तुम बच्चों को कहा ही जाता है स्वदर्शन चक्रधारी। आत्मा जानती है मैं चौरासी जन्म कैसे लेती हूँ। कोई मनुष्य मनुष्य को सदगति दे न सके, मैं ही आकर समझाता हूँ। हम तुमको पावन बनाते हैं, योग बल से तुम विश्व पर जीत पाते हो। बाप है सर्वशक्तिमान, बाप से तुमको बेहद का वर्षा मिलता है। आकाश, पृथ्वी, सागर आदि सब तुम्हारा हो जाएगा। यहाँ तो देखो आकाश पर भी हद, पानी पर भी हद लगी है ना। कहते हैं हमारे पानी के अंदर तुम नहीं आओ, तुम तो वहां सारे विश्व पर राज्य करते हो ना। स्वर्ग तो फिर क्या, स्वर्ग को भूल नहीं सकते। मनुष्य जब मरते हैं तो कहते हैं स्वर्गवासी हुआ, परंतु स्वर्ग है कहाँ? जरूर नरक है ना। ये है ही हेल। सब मनुष्य दुखी है, सब पतित है। वह राज्य ही रावण का है। बाबा कहते हैं ये राज्य किसका है? रावण का, पांच विकारों का, जिसको जलाते रहते हैं परंतु जलता ही नहीं, इसलिए हर साल पहले जितनी एफिजी थी उससे बड़ी एफिजी जलाते हैं। रावण को 100 फुट लंबा बनाते हैं और बढ़ाते रहते हैं।
दिन प्रतिदिन लंबा करते रहते हैं, परंतु समझते नहीं है। ये समझ की बातें हैं ना। यहाँ देखो, मुरली चलती है, फिर टेप में भरी जाती है, क्योंकि गोपिकाएं मुरली बिगर रह न सके। तो ये प्रबंध है। हम्म, कितनी सारी माताएं कहती है हाँ, कि ये सुविधा है, इसलिए बंधन में होती है तो निकल नहीं पाती है घर से, बाबा उनके लिए प्रबंध करते हैं। मुरली बिगर तो तड़पते हैं, क्योंकि ये मुरली है जीवन, हीरे जैसा बनाने वाली जीवन। यहाँ बाबा पढ़ाते हैं, जो मुरली फिर लंदन अमेरिका तक जाती है। बच्चे सुनकर बहुत खुश होते हैं। गाया हुआ है गोपिकाएं मुरली बिगर रह नहीं सकती। यह नॉलेज गॉडफादर ही सुनाते हैं। हम्म, नशा चढ़ रहा है ना? कहें हाँ जी बाबा। मुख्य एक बात समझानी है कि यह हमारा बेहद का बाप है, इनसे स्वर्ग का वर्षा मिलता है। आत्मा कहती है मेरा बाप परमात्मा है, वह आत्मा को पढ़ा रहे हैं। ऐसे और कोई कह न सके कि मैं परमात्मा तुम आत्माओं को पढ़ाता हूँ। ऐसे भी नहीं कहेंगे कि मैं परमात्मा नॉलेजफुल हूँ। तुम बच्चों को बहुत अच्छी रीति समझाया जाता है, परंतु सबकी बुद्धि एकरस तो होती नहीं। कोई की सतो प्रधान बुद्धि, कोई की सतो रजो तमो। इसमें टीचर क्या करेंगे? टीचर कहेंगे पढ़ाई पर पूरा अटेंशन नहीं देते थे। गॉडफादर तो है नॉलेजफुल। जैसे टीचर नॉलेजफुल है, स्टूडेंट को पढ़ाते हैं, आप समान बनाते हैं, वैसे इस सृष्टि चक्र की नॉलेज गॉडफादर के पास ही है और कोई नहीं जानते। बाप ही नॉलेज सिखलाए नॉलेजफुल बनाते हैं। बाप है नॉलेजफुल, सबसे ऊंच है। ऊंचा जिसका नाम है ऊंचा ठाव है। ब्रह्मा विष्णु शंकर है सूक्ष्म वतनवासी। थर्ड ग्रेड में, थर्ड ग्रेड, हम्म, थर्ड ग्रेड में है मनुष्य। देखो फर्स्ट ग्रेड ऊपर परमधाम, सेकेंड ग्रेड बाबा कहते हैं सूक्ष्म वतन, तीसरा आ गया मनुष्यों का। मनुष्यों में भी ग्रेड है, हम्म, मनुष्य तो ग्रेड हो गया ना। फर्स्ट ग्रेड में आत्मा है सतो प्रधान, हाँ, या यूं कहो के शिव बाबा तो एवर सतो प्रधान। फिर सूक्ष्म वतनवासी देवताएं बाबा कहते हैं नेक्स्ट में, और थर्ड ग्रेड में आते हैं मनुष्य। सतयुग में मनुष्यों की ग्रेड बड़ी ऊंची रहती है। तुम गोल्डन एज में जाते हो, हाँ, जैसे 24 कैरेट गोल्ड एकदम प्योर होता है, तो सतयुग में मनुष्य भी आत्मा प्योर है। आयरन एज खत्म हो जाएगा, गोल्डन एज है तो सिल्वर एज नहीं, कॉपर एज है तो आयरन एज नहीं। हाँ, कोई भी दोनों ना कॉपर और सिल्वर साइमल्टेनियसली नहीं चलेगा, ना गोल्डन और सिल्वर साइमल्टेनियसली चलेगा। <clears throat> एक जाएगा फिर दूसरा आएगा।
तो बाबा कहते हैं ये सब बातें बुद्धि में रखनी है, इसलिए चित्र बनवाए हैं। गोले का चित्र जो है ना स्व, स्वस्तिक का, इसीलिए बनवाया है कि क्लियर हो सके कि एक खत्म होगा फिर दूसरा। साइमल्टेनियसली अगर कोई चल रहा है तो वो कलयुग और संगम युग। कलयुग भी कब? जब एंडिंग होता है एकदम, जिसको ज्ञान नहीं मिला उसके लिए कलयुग चल रहा है, जिसको ज्ञान मिल गया उसके लिए पुरुषोत्तम संगम युग। कितनी वंडरफुल बातें हैं ना। कलयुग में तो ढेर के ढेर मनुष्य है, सतयुग में तो बहुत थोड़े होते हैं। पूछते हैं बाबा विनाश कब होगा? बाबा कहते विनाश तब होगा जब नाटक पूरा होगा, सब चले जाएंगे। बाबा है मुक्ति जीवन मुक्ति का गाइड, वह रहते हैं परम धाम में। तुम भी वहां के रहने वाले हो, यहाँ आए हो पार्ट बजाने। बाप कहते हैं बच्चे तुम्हें माया पर जीत पानी है, इसमें हिंसा की तो कोई बात नहीं है। सतयुग में हिंसा होती नहीं, वहां है ही संपूर्ण निर्विकारी देवी देवताएं। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। वाह बाबा वाह, शुक्रिया बाबा शुक्रिया। धारणा के लिए मुख्य सार है पहली पॉइंट, बुद्धि से बेहद का संन्यास करना है। पुरानी देह सहित जो कुछ इन आंखों से दिखाई देता है उनसे ममत्व निकाल बाप और स्वर्ग को याद करना है। दूसरी पॉइंट, पढ़ाई को अच्छी रीति धारण कर बुद्धि को सतो प्रधान बनाना है। मुरली ही पढ़ाई है, मुरली पर बहुत बहुत ध्यान देना है। आज का मीठा वरदान है, भाग्य की नई नई स्मृतियां द्वारा पुरुषार्थ में रमणीकता का अनुभव करने वाले मन दुरुस्त भव। भाग्य की नई नई स्मृतियों द्वारा पुरुषार्थ में रमणीकता का अनुभव करने वाले मन दुरुस्त भव। हाँ, जैसे तन दुरुस्त होता है वैसे बाबा कहते हैं मन दुरुस्त। मन दुरुस्त कब होगा? जब भाग्य की नई नई स्मृतियां पुरुषार्थ में रमणीकता के साथ अनुभव करेंगे। तो आज का स्वमान, मैं मन दुरुस्त आत्मा हूं, मैं मन दुरुस्त आत्मा हूं। विश्लेषण, ब्राह्मण जीवन में लास्ट जन्म होने के कारण शरीर से चाहे कितने भी कमजोर या बीमार है, लेकिन मन सबका दुरुस्त है, उमंग उत्साह से उड़ने वाला है। पावरफुल मन की निशानी है सेकंड में जहां चाहे वहां पहुंच जाए। इसके लिए सदा अपने भाग्य के गीत गाते उड़ते रहो। अमृत वेले से भाग्य की नई नई बातें स्मृति में लाओ। कभी किसी प्राप्ति को सामने रखो, कभी किसी, तो पुरुषार्थ में रमणीकता आ जाएगी। बोर नहीं होंगे, नवीनता का अनुभव करेंगे। आज का स्लोगन है, आगे पीछे सोच समझकर हर कर्म करो तो सफलता प्राप्त होती रहेगी।
अच्छा, कम बोलो, धीरे बोलो, मीठा बोलो, सत्य बोलो, सोच समझ कर बोलो। निमित्त भाव, निर्माण भाव, निर्मल वाणी। आज का नया दिन आप सभी को मुबारक हो, मुबारक हो, मुबारक हो। शुभ दिवस। आज रात्रि क्लास पौने नौ बजे, कल सुबह अमृत वेला साढ़े तीन से साढ़े चार और मुरली क्लास सुबह पौने पाँच बजे। ओम शांति।